हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका ca wallah में। और इस बार आपका business economics and bck का पेपर 20 दिसंबर को है। उसकी ताबड़तोड़ तैयारी के लिए most important questions business economics के आज की क्लास में पेश किए जा रहे हैं। और ये क्वेश्चंस आपको बता दूं, जो आईसीएआई का एमटीपी नवंबर 2022 है उसके ऊपर आधारित है। और यहां दो क्वेश्चन में खास तौर पर बड़े लेवल की प्रॉब्लम है, क्वेश्चन नंबर 36 और क्वेश्चन नंबर 44। वो प्रॉब्लम आपको अभी दिख जाएगी कि कैसे सॉल्व होती है और आप भी फील करोगे जी हां, हम सबसे बेहतरीन और सबसे बढ़िया प्लेटफॉर्म पे आके तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर असलियत में जो चीज गलत है उसको गलत कहा जाता है, जो चीज सही है उसको सही कहा जाता है, दिल खोल के, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। फिर भी आपको कोई दिक्कत, डाउट, परेशानी है, आप बताओगे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि यार आपका और हमारा रिश्ता कैसे बनता है। आप कमेंट सेक्शन में जो भरपूर प्यार दे रहे हो ना, मतलब अपनी समस्याएं लिख रहे हो, मेरे को बता रहे हो कि सर आपको ऐसे ये वाला कंटेंट भी दे दो, वो भी दे दो, तो मुझे मजा आ रहा है। जो आप बोलते हो वो मैं कराता हूं। तो अपना रिश्ता ऐसे ही बना हुआ है और इस रिश्ते को आगे ही ऐसे बिल्ड करते हुए चलेंगे। फिर आपके नाइनटीन्थ को मैराथन सेशन रखा हुआ है 19 दिसंबर को, क्योंकि 20 को आपका पेपर है ना, तो 19 दिसंबर को पूरे दिन बने रहना है। इस बात को आप दिमाग में बसा लो कि आपकी तैयारी की गारंटी लव कौशिक ने ले ली है। तो आपके सामने business economics के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नवंबर 2022 एमटीपी के ऊपर आधारित पेश किए जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 60 है यार यहां पर, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। ये क्वेश्चन पढ़ने से पहले आपको बताऊंगा मैं इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स के बारे में, what to produce, how to produce, for whom to produce. नाम सुनी होगी, जैसे इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स का नाम आता है वैसे ही दिमाग में रॉबिन्स का नाम आता होगा। नहीं, नहीं आता ना तो आना चाहिए, हाँ कोई बात नहीं, रॉबिन्स इकोनॉमिस्ट थे, आपको इकोनॉमिक प्रॉब्लम का ज्ञान होगा। लेकिन बात हो रही है यहां पर इस क्वेश्चन के अंदर इकोनॉमिक्स की स्टडी की। जब आप इकोनॉमिक्स की स्टडी कर लेते हो तो क्या इस बात की गारंटी हो जाती है कि इकोनॉमी के अंदर जितनी भी प्रॉब्लम्स है सारी की सारी आप सॉल्व कर दोगे? नहीं। इकोनॉमिक्स पढ़ने का मतलब आप इकोनॉमिक प्रॉब्लम की एक बहुत अच्छे तरीके की अंडरस्टैंडिंग अपने दिमाग में डेवलप करते हो, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की पॉलिसीज बनाते हो। लेकिन 100% गारंटी है ही नहीं कि इकोनॉमिक्स पढ़ने के बाद सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज लिमिटेड है। ये भी तो पढ़ ही रहे हो ना इकोनॉमिक्स में, that factors of production are limited, resources are limited and resources have multiple uses, they have alternative uses. भाई एक रिसोर्स के बहुत सारे यूज हैं, तो आपको चॉइस लेनी पड़ती है कि क्या करना है क्या नहीं करना। अब देखो ना, 5 लीटर मिल्क है मेरे पास, वो लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल है। अगर मैं उससे दूध, दही, लस्सी, पनीर, चीज, घी सब कुछ बनाने की कोशिश करूं, सब कुछ बनाना पॉसिबल ही नहीं है। 5 लीटर मिल्क में लिमिटेड बातें हो सकती है, तो सारी समस्याओं का समाधान होना इज not possible. तो उस डिटेल, मतलब जो मैंने आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की है उसके ऊपर ये क्वेश्चन आधारित है। क्वेश्चन देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। लिखा है which of the following statement is true. नीचे कुछ स्टेटमेंट लिखी हुई है, चारों की चारों पढ़ेंगे, कौन सी सच है ये बताना है। तो पहली स्टेटमेंट लिखी है the study of economics ensures that all problems will be appropriately tackled. Tackled का मतलब सॉल्व। तो स्टडी ऑफ इकोनॉमिक्स ये यकीन दिलाती है, इंश्योर करने का मतलब यकीन दिलाना कि इकोनॉमी की सारी प्रॉब्लम्स अप्रोप्रिएटली सॉल्व हो जाएंगी ना, क्योंकि रिसोर्स लिमिटेड है, नहीं दिलाती यकीन। फिर बोलता है the study of economics can not ensure that all problems will be appropriately tackled, यानी इकोनॉमिक्स की स्टडी ये यकीन नहीं दिलाती कि सारी प्रॉब्लम्स अप्रोप्रिएटली सॉल्व हो जाएंगी। जी हाँ, बिल्कुल ठीक, सही सूट बैठती है ये, अभी तक ये लाइन ठीक है, यही तो पूछा कौन सी लाइन ठीक है। अभी और ऑप्शन भी देख लो, लेकिन बीच में डिसीजन मत लेना। हाँ, the decision of economics does not enable a student, तुम्हारी बात हो गई स्टूडेंट की, student to examine a problem in its right perspective. मतलब एक स्टूडेंट को क्या ये यकीन नहीं दिलाती, एक स्टूडेंट को इनेबल नहीं करती कि वो प्रॉब्लम को राइट, राइट पर्सपेक्टिव में सही तरीके से, सही समझ में, अ, बढ़िया तरीके से एनालाइज कर सके। ये लाइन गलत है। एक स्टूडेंट इकोनॉमिक्स पढ़ने के बाद, अ, इस लेवल पे पहुंच जाता है कि वो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को सही तरीके से एग्जामिन कर सके। एग्जामिन करने का मतलब इवेल्युएट कर सके, क्या सही क्या गलत ये पता लगा सके। तो आप लगा सकते हो पता, है ना। ये लाइन गलत है भाई, ये लाइन भी गलत थी, तो ये लाइन ठीक है। डी पे लिखा है नन ऑफ दिस, तो हम बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। बी हमारा ठीक है ऑप्शन, ठीक है जी, इसके साथ जाएंगे। अगले पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने। अब यहां लिखा है business economics is dash, तो ज्यादा बड़े बड़े ऑप्शन नहीं है, science, art, both science and art या नन ऑफ दिस। अब business economics या फिर इकोनॉमिक्स, साइंस भी है आर्ट भी है, यहाँ पर थ्योरी की पढ़ाई भी होती है, प्रैक्टिकल नॉलेज भी होती है, तो इट इज बोथ। तो बहुत सिंपल है, तो बच्चों को ये पीनट्स की तरह लगेगा, बहुत आसान, ऐसे ही अंदर चला जाएगा। ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन था यार। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स और फोर्टी फोर की बात कर रहा हूं, ध्यान रखना, वहां पर बसूड़ी है, वो पन-, पनौती सॉल्व करेंगे। आ जाओ जी, question number three, a rational person does not act unless dash. Rational की बात सुनो, रैशनल का मतलब क्या होता है? रैशनल का मतलब होता है चतुर, चालाक, समझदार, सयाना बंदा। इकोनॉमिक्स में एक कंज्यूमर को रैशनल माना गया है, माइक्रो इकोनॉमिक्स में एक प्रोड्यूसर को भी रैशनल माना गया है। अभी तक यहां रैशनल पर्सन की बात हो रही है, यह नहीं बताया कि ये पर्सन प्रोड्यूसर है या कंज्यूमर है। ये हमें क्वेश्चन पढ़ने के बाद पता लगेगा। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है? A rational person does not act unless dash the action is ethical. एक रैशनल पर्सन तब तक एक्ट नहीं करेगा, एक्ट करना मतलब कोई एक्शन नहीं लेगा जब तक the action is ethical. Ethical का मतलब सही और गलत की समझ रखना, है ना। तो मतलब इसको बोल दो, सही और गलत की समझ रखने को ही सही बोलते हैं एक्चुअली। uh, दो बंदे होंगे ना तुम्हारे सामने, एक बंदा सही और गलत की समझ रखता है और एक बंदा सही और गलत की समझ नहीं रखता, तो ये बंदा एथिकल है, ये एथिकल नहीं है, है ना। तो ये एथिकल इस मामले में कहा जाता है। तो हाँ, the action is ethical. Next option है the action produces marginal cost that exceed marginal revenue, यानी मार्जिनल कॉस्ट ज्यादा है मार्जिनल रेवेन्यू से। यहां बात हुई है इकोनॉमिक्स की लैंग्वेज की, तो इको की लैंग्वेज नहीं है। मान लो कॉस्ट ज्यादा है, रेवेन्यू कम है। कॉस्ट मतलब खर्चे ज्यादा है, रेवेन्यू मतलब इनकमिंग ऑफ मनी, सेल्स कम है। यहां पर मजा नहीं आ रहा, प्रोड्यूसर दुखी होता है। यहां पर प्रोड्यूसर को तो प्रॉफिट चाहिए होता है, यहां प्रॉफिट नहीं लॉस हो रहा है, लॉस सिचुएशन हो गई। तो the action produces marginal benefits that exceed marginal cost. ये जो मार्जिनल बेनिफिट है ना, बेनिफिट का मतलब फायदा, आप इसको मार्जिनल रेवेन्यू मान के चलो, मार्जिनल रेवेन्यू ज्यादा है मार्जिनल कॉस्ट से, तो ये सिचुएशन प्रोड्यूसर के लिए प्रॉफिटेबल है, यहां पैसा ज्यादा आ रहा है और खर्चा कम हो रहा है। फिर the action makes money for the person, action जो बंदे के लिए पैसा लेकर आए, पैसा कितना ये क्वांटिफाई नहीं है, यहां पर ये वैल्यू गिवन नहीं है कि मैक्सिमाइज हो रहा है या लिमिटेड है या फिर इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, मनी के बारे में कुछ और स्टेटमेंट गिवन नहीं है, तो डी वाली लाइन कंप्लीट है ही नहीं। हम्म, और यार what is wrong what is right के बारे में बिजनेस में पूछा जाता है, बिजनेस में सोचा जाता है। अपना इकोनॉमिक्स में मान के चलते हैं एक रैशनल प्रोड्यूसर है, मतलब अपने प्रॉफिट को वो मैक्सिमाइज करने के चक्कर में लगा हुआ है। प्रॉफिट मैक्सिमाइज वैसे वहां पर होता है जहां M R is equal to M C होता है, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम की सिचुएशन, लेकिन यहां पर ये सिचुएशन लॉस की है और ये सिचुएशन बता रही है कि प्रॉफिट कमाया जा रहा है, तो इसको हम बढ़िया मानेंगे, बढ़िया सिचुएशन को ठीक करेंगे, मतलब करेक्ट करेंगे और टिक करेंगे, तो सी हमारा सही होगा, तो सी के साथ जाएंगे भाई। यहां पर भी पेन का कलर चेंज करते हुए अगले क्वेश्चन, चौथे क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। हम्म जी हाँ, तो लिखा है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इज डैश। अब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है, है ना, मान लो मेरे पास दो ऑप्शन है और लिमिटेड पैसे हैं, लिमिटेड रिसोर्स हैं और दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कि मैं एक कार का प्रोडक्शन कर लूं या मैं पचास कंप्यूटर बना लूं। तो मैंने एक कार बना ली तो क्या नहीं बनाया, पचास कंप्यूटर। जो चीज मैंने नहीं चूज की उसकी वैल्यू को बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। क्यों बोलते हैं? क्योंकि मैंने उसको पाने की अपॉर्चुनिटी मिस कर दी, है ना। अगर मैं पचास कंप्यूटर बना लेता तो एक कार नहीं बना पाता, तो एक कार की वैल्यू होती मेरे लिए अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। या फिर मानो मेरे पास दो ऑप्शन है, एक स्कूल में पढ़ाकर डेली फाइव थाउजेंड रुपीज अर्न करूं या फिर आ, मैं बुक लिखकर डेली सिक्स थाउजेंड अर्न करूं। तो अलग अगर मैंने बुक लिखना चूज किया तो मैंने क्या चूज नहीं किया, स्कूल में पढ़ाना। तो स्कूल में पढ़ाने की वैल्यू यानी फाइव थाउजेंड जो थी डेली, वो मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो जाती। तो opportunity cost next best alternative की वैल्यू होती है। हर चीज के बहुत सारे मल्टीपल यूज होते हैं ना, तो हम एक यूज कर लेते हैं, तो उसके अलावा जो बेस्ट यूज बचा हुआ है उसकी वैल्यू को अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बोलते हैं, ठीक है।
अ, अब इसका ऑप्शन देख लेते हैं क्या है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इज डैश, तो a cost that can not be avoided, इस कॉस्ट को अवॉइड नहीं कर सकते। The cost incurred in the past before we make a decision about what do, uh, what to do in future, ऐसी कॉस्ट जो पास्ट में इंकर कर चुकी है, ठीक है, उससे पहले कि हम सोचे कि भविष्य में क्या करना है, या फिर that which we forgo, forgo का मतलब होता है सेक्रीफाइस करना, ठीक है, और गिव अप, गिव अप का मतलब भी सेक्रीफाइस करना होता है। When we make a choice और अ डिसीजन, इसका मतलब ये लिखा है कि अगर मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूं कि 50 कंप्यूटर बनाऊंगा तो मैं क्या गिव अप कर रहा हूं, एक कार बनाने की वैल्यू। अगर मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूं कि मैं डेली, अ, बुक लिखकर पैसा कमाऊंगा तो मैं क्या सेक्रीफाइस कर रहा हूं, एक स्कूल में पढ़ाने की वैल्यू। तो फोरगो का मतलब यही है और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब यहीं से पता लगता है, तो आगे कुछ बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। सी इसका सही आंसर है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट की वैल्यू आपको यहां से पता लगती है। और दोस्तों, अ, सी के साथ जाएंगे, ये ठीक है। पांचवें क्वेश्चन पे आते हैं अपने। ये बोल रहा है the regulatory mechanism of the market system is, regulatory mechanism of the market system, market system में रेगुलेशन कैसे होती है भाई? अगर सोशलिस्टिक पैटर्न ऑफ इकोनॉमी है तो वहां पर रेगुलेशन पूरी गवर्नमेंट की होती है। मार्केट में डिमांड सप्लाई का खेल होता है, डिमांड सप्लाई का खेल होता है तो कॉम्पिटिटिव एक्टिविटी होती है, ठीक है। तो देखते हैं क्या है, सेल्फ इंटरेस्ट पे रेगुलेटरी मैकेनिज्म है या प्राइवेट प्रॉपर्टी पे, कंपटीशन पे, स्पेशलाइजेशन पे। साफ दिख रहा है मार्केट में कंपटीशन की बात होती है, कंपटीशन की बात करेंगे, ठीक है, चाहे वो कंपटीशन लिमिटेड हो या कंपटीशन ज्यादा हो, कंपटीशन की बात होती है। छठे पे आते हैं, which one of the following countries does not follow capitalistic economic system, ठीक है, इन सब में से कौन कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम फॉलो नहीं करता? अभी पहले बता देता हूं, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम वो सिस्टम होता है जिसके अंदर इकोनॉमिक डिसीजंस बेसिकली मार्केट के द्वारा लिए जाते हैं, रिसोर्सेज मार्केट के द्वारा ऑन किए जाते हैं, डिमांड और सप्लाई की गेम पर प्राइस डिसाइड होता है। और सोशलिस्टिक इकोनॉमिक पैटर्न वो होता है जहां पर गवर्नमेंट सारे डिसीजन लेती है। सोशलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम, अ, चल रहा है आपका बताऊं तो रशिया में, चाइना में, है ना, और, अ, ऐसी इकोनॉमिक सिस्टम जहां पर गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों मिलकर इकोनॉमिक डिसीजन लेते हैं उसको बोलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी है हमारे प्यारे देश भारत के अंदर। जर्मनी में मार्केट यानी कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी। अच्छा, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी को मार्केट इकोनॉमी बोलते हैं, लेजेस फेयर इकोनॉमी बोलते हैं, एंटरप्रेन्योर इकोनॉमी बोलते हैं, फ्री मार्केट इकोनॉमी भी बोलते हैं, बहुत सारे नाम है। यूके में मार्केट इकोनॉमी, यूएसए में मार्केट इकोनॉमी, इंडिया में मिक्स्ड इकोनॉमी है। तो इंडिया में कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी नहीं है, यहाँ मिक्स्ड है भाई।
अब इसको ना यार जो कराया इसको आप आंसर मान लेना, इसका गूगल करोगे ना तो किसी कहीं कहीं गूगल में बताता है कि जर्मनी में सोशलिस्टिक इकोनॉमी है, कहीं कहीं बताता है यूके और यूएसए दोनों के अंदर मिक्स्ड इकोनॉमी है। जैसा बताया यही सही है। हमेशा हर चीज का सॉल्यूशन गूगल पे नहीं मिलता, बहुत सारी चीजें वहां पर अलग लेवल पे गिवन होती है, वो आपके नंबर कटवा सकती है। तो टीचर पे विश्वास रखें, गूगल पे नहीं, ध्यान रखो। ओके, आते हैं जी क्वेश्चन नंबर सेवन पे आपके सामने पेश किया जा रहा है और ये क्वेश्चन पढ़ लेते हैं पहले। The price which a consumer would be willing to pay for a commodity equals to his, equals जो एक प्राइस कंज्यूमर पे करना चाहता है वो किस चीज के बराबर होना चाहिए। जब तुम एक सामान खरीदने जाते हो तो कुछ ना कुछ पे करते हो, उसके लिए प्राइस, उसकी वैल्यू पे करते हो, तो वो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सूट कर रहा है जिसके बराबर होनी चाहिए। भैया टोटल यूटिलिटी टीयू बोलते हैं इसको, मार्जिनल यूटिलिटी एमयू बोलते हैं, एवरेज यूटिलिटी एयू बोलते हैं। इसका कॉन्सेप्ट खैर आपने एक्सप्लेन नहीं किया होगा, मतलब आपके कोर्स में नहीं किया गया explain. Does not have any relation to any of this, यानी प्राइस का इन सबसे कोई रिलेशन नहीं है। मैं आपको बता देता हूं वैसे, जो हम प्राइस पे करते हैं it must be equal to marginal utility, ठीक है, it must be equal to marginal utility. और यहां पर यह अज्यूम किया हुआ है, अंदर टेक्निकल बात बताता हूं, यहां पर मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी यहां पर वन है। इसका कॉन्सेप्ट कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में सिखाया जाता है। खैर इस बात को अगर तुम ना भी समझो तो ये बात समझ लेना कि कंज्यूमर का यहाँ पर सिंगल कमोडिटी के केस में इक्विलिब्रियम भी अचीव होता है। तो यार यहाँ पर मार्जिनल यूटिलिटी का कॉन्सेप्ट है। पेन का कलर यहीं आप बदल लो, ये कर लेते हैं, ठीक है। तो बी के साथ जाएंगे, बी हमारा सही आंसर है। सिक्सटी क्वेश्चन कराऊंगा क्लास के अंदर, सात क्वेश्चन हो चुके हैं, आठवें क्वेश्चन की बारी अब आपके सामने ये दिया है जी। Diminishing marginal utility implies that, नहीं बता रहा, पहले सुन लो। Law of diminishing marginal utility क्या बोलता है, अब आपकी बारी है यहां पर कुछ मुझे बताने की, पहले मैं लॉ बता दूं। ये बोलता है जैसे जैसे किसी कमोडिटी का कंजम्पशन बढ़ाते हैं वैसे वैसे उससे मिलने वाली मार्जिनल यूटिलिटी धीरे धीरे कम हो जाती है। और ये लॉ अपोजिटली भी एक्ट करता है, जैसे जैसे किसी चीज का कंजम्पशन कम करोगे मार्जिनल यूटिलिटी बढ़ने लग जाएगी, यानी उल्टा भी ठीक है इसका। और ये जो लॉ है कुछ चीजों के लिए काम नहीं करता, यानी इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, मतलब there are some cases when this law is not operatable, यानी this no, this law is not active in that case. तो जो केस है जहां पर ये लॉ काम नहीं करता उसको बोलते हैं नॉलेज के केस में, नॉलेज जितनी ज्यादा हो बढ़िया है, पैसों के केस में धन, मनी, वेल्थ, प्रॉपर्टी जितनी ज्यादा हो उतना बढ़िया है, वहां पर ये काम नहीं करता, तो उसकी बात नहीं करेंगे। बाकी हर जगह ऑलमोस्ट ये काम कर रहा है। तो उससे रिलेटेड एक लाइन लिखी है, इन लाइंस को पढ़ लेते हैं कि law of, uh, diminishing marginal utility imply क्या करता है उसके बारे में पूछा है, तो इंप्लाई करने के बाद देख लेते हैं। Marginal utility of a good diminishes over time.
एमयू डिमिनिश ही होती रहेगी ओवर अ टाइम पीरियड, इसको भी साइड में रखते हैं। टोटल यूटिलिटी इज नेगेटिव, नहीं, टीयू कभी नेगेटिव हो ही नहीं सकती, टीयू पहले राइज करती है फिर फॉल करती है, नेगेटिव नहीं होती। फिर last unit of a good consumed will contribute most to the consumer satisfaction. कहता है कि जो लास्ट यूनिट कंज्यूम की है, मान लो लास्ट तीसरे नंबर का पराठा खाया था, तीन पराठे खा लिए तो थर्ड पराठा लास्ट पराठा था, तो उससे ही सबसे ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिली है, गलत है। जो पहली यूनिट कंज्यूम की जाती है ना वो सबसे ज्यादा सेटिस्फेक्शन देती है, दूसरी से तो और कम होती है, तीसरी से और कम होती है। देख लो जैसे कि यहाँ पराठे खा रहे हैं, पहला पराठा, दूसरा पराठा, तीसरा पराठा, चौथा पराठा, एमयू दस, आठ, छह, चार जो गिरी जा रही है, तो पहले पराठे सबसे ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिली है, लास्ट वाले से तो सबसे कम मिलती है। फिर first unit of a good consumed will contribute most to the consumer satisfaction, पहली यूनिट ही सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करेगी, तो ये देखो यहां से पता लग रहा है, तो डी इसका सही आंसर है। अच्छा आपने क्या बताना था मुझे, मैं बताता हूं, डी के साथ जाएंगे यहां तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि law of diminishing marginal utility कौन से इकोनॉमिस्ट ने दिया था, तो इससे आपका ही पता लगेगा ना। हम्म। तो क्वेश्चन नंबर एट की रेफरेंस लिख के बता देना कि सर आपने बोला था, तो यहां से बता रहे हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन पे पूछते हैं, the buyers in the market include, the buyers in the market include, market के अंदर सामान खरीदने वाले कौन कौन लोग होते हैं, ये मान लो बायर्स का मतलब सामान खरीदने वाला, मार्केट में कौन कौन सामान खरीदता है, कंज्यूमर हम सामान खरीदते हैं, मार्केट में बिजनेस भी सामान खरीदता है भाई, एक बिजनेस का दूसरा बिजनेस ग्राहक हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ठीक है ना, बिजनेस टू बिजनेस बातें होती है ना, ये भी ग्राहक होते हैं, गवर्नमेंट भी सामान खरीदती है, तो सब मिलकर सामान खरीदते हैं, तो डी इसका सही आंसर हो गया भाई, डी के साथ जाएंगे, बहुत इजी लेवल का आंसर था। टेंथ क्वेश्चन आपके सामने पेश किया जाएगा। अब लिखा है the increase in demand of a commodity due to the fact that others are also consuming the same commodity is known as, increase in demand of a commodity because others are also consuming this good. देखो मैंने आपको बताया था कि जब दूसरे लोग कोई सामान खरीद रहे हो उसको देखकर हम भी कोई सामान खरीद ले तो हमारे ऊपर उसका एक इफेक्ट आता है, उस इफेक्ट को बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं उसको, बोलते हैं हम डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट। अब यहां पर तीन बातें मैंने आपको बताई, यहां मैंने, मैंने बताई आपको, एक बताया भेड़ चाल, भेड़ चाल मतलब जो दूसरे कर रहे हैं हम भी वही करेंगे, this is called demonstration effect. फिर मैंने बताया शाना बंदा, शाना बंदा वो होता है जो दूसरे जो सामान इस्तेमाल कर रहे हैं उससे अलग कुछ खरीद के लाता है, उसको सियाना बंदा बोलते हैं, ठीक है। तो भेड़ चाल वाली बात हो रही है, जो दूसरे इस्तेमाल कर रहे हैं उसको ही हम इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो यार यहां पर लिखा है वेबलेन इफेक्ट। वेबलेन एक इकोनॉमिस्ट थे अमेरिका के, उन्होंने इफेक्ट दिया था, जो सब यूज करते हैं वो ये यूज, मतलब अगर सब लोग चावल खा रहे हैं तो मैं चावल नहीं, मैं बिरयानी अलग से खाऊंगा, या बिरयानी नहीं छोले भटूरे खाऊंगा, तो मेरे ऊपर वेबलेन इफेक्ट है। या फिर इसको और अच्छे समझना है तो सब लोगों ने अगर, अ, पर्टिकुलर कोई ब्रांड का सामान खरीदा हो तो मैं उससे बहुत एक्सपेंसिव कोई यूनिक चीज लेकर आऊंगा, तो मेरे ऊपर वेबलन इफेक्ट है, ऐसी बात। बैंड वैगन इफेक्ट है जो इसको डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट बोलते हैं, इस बात को जान लो। तो इसका आंसर यही होने वाला है बी, ठीक है। और डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट भी यहां पर दिया हुआ है, दोनों का सेम नाम है भाई, यहां तो गड़बड़ हो गई, क्या करना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा अलग इससे क्लियर करके आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में क्या ये दोनों सेम बात होती है एग्जैक्टली, या फिर थोड़ी सी इसमें गड़बड़ी है, आपको बताना है। मेरे हिसाब से आंसर यहां पर बी ठीक है और बाकी सब ठीक नहीं है तो गलत ही है। चलो जी पहुंचते हैं। हाँ भैया मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा अंतर है, ठीक है। आगे पहुंचो क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। अच्छा सही तुम्हारा आंसर बी है, कंफ्यूज मत होना इस बात को लेकर। Question number eleven, a rise in price of a good dash consumer surplus. A rise in price of a good dash consumer surplus. किसी चीज का प्राइस बढ़ेगा तो उसकी वजह से कंज्यूमर सरप्लस के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा, वो इस क्वेश्चन के आंसर में बताना है। पहला, कंज्यूमर का सरप्लस कम हो जाएगा या कंज्यूमर का सरप्लस बढ़ जाएगा, या कंज्यूमर का सरप्लस ए और बी दोनों में से कभी बढ़ सकता है कभी कम हो जाएगा, या फिर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा कंज्यूमर के सरप्लस के ऊपर। तो पहली बात तो कंज्यूमर का सरप्लस होता क्या ये बताया तो मान लो तुम मार्केट में गए हो एक चॉकलेट खरीदने और सोचा कि वो चॉकलेट दस रुपए की मिलती है, यानी आपकी विलिंगनेस थी दस रुपए आप पे कर दोगे चॉकलेट को खरीदने के लिए। असली में मार्केट में वो चॉकलेट आपको सेवन रुपीज की मिल गई, तो आपके मन ही मन के अंदर तीन रुपए बच गए, ये तीन रुपए कंज्यूमर सरप्लस है। तो अगर किसी चीज का प्राइस बढ़ेगा, सात की जगह आठ की मिलेगी चॉकलेट आपको या नौ की मिलेगी, तो डिफरेंस कम हो जाएगा ना, तो कंज्यूमर सरप्लस प्राइस के बढ़ने की वजह से कम हो जाता है। कम हो जाता है मतलब ए इसका सही आंसर है, तो ए के साथ जाएंगे, इस बात को समझते हुए चलना। अगला twelfth, all desire taste and motives of human beings are called dash in economics. Taste, motive, desire, इन सबको क्या बोलते हैं इकोनॉमिक्स में? इसको बोलते हैं विलिंगनेस नहीं, डिमांड नहीं, वांट्स यस, वांट्स के साथ जाएंगे, वांट्स इसका ठीक है। डिमांड तो क्या होता है? Willingness to purchase a commodity at a particular price, particular price वहां पर आना जरूरी है, ठीक है। इजी क्वेश्चन उसको थोड़ा जल्दी निपटाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मैचिंग करनी है भाई। क्वेश्चन नंबर तेरह है, लिस्ट वन यहां पर है, लिस्ट टू यहां पर है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में मैचिंग आएगी, तो आप इसको वीडियो को पॉज करके भी अपनी मैचिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो पहला लिखा है टू परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स, पहले पढ़ लेते हैं, फिर टू परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, फिर इंडिफरेंस कर्व इज ऑलवेज, या higher IC gives higher level of satisfaction. इसकी बात करता हूं, जब दो गुड्स परफेक्ट सब्स्टिट्यूट गुड्स होती है ना, तो इंडिफरेंस कर्व वहां पर स्ट्रेट लाइन होता है। देखो दो गुड्स सब्स्टिट्यूट गुड्स है, इंडिफरेंस कर्व ऐसा होगा। और अगर दो गुड्स कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है तो इंडिफरेंस कर्व ऐसा होगा, एल शेप्ड, इस बात को ध्यान रखना। तो दो गुड्स पर यहां क्या लिखा है, linear indifference curve, monotonic preference, L shape indifference curve, convex to origin. अब जरा मैचिंग कर लेते हैं, पेन का कलर चेंज करके येलो करते हैं। जब दो गुड्स सब्स्टिट्यूट गुड्स है तो इंडिफरेंस कर्व स्ट्रेट लाइन है, लीनियर। जब दो गुड्स कॉम्प्लीमेंट्री है तो ये एल शेप है, ठीक है, और indifference curve is always convex होता है, अजम्पशन है हमारी। Higher indifference curve higher utility में मोनोटॉनिक है। अब क्या इसका आंसर बनेगा वो मैच करके आप कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बता दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अ, इतने एक गिलास पानी पी लो यार, बीच में पी लेना चाहिए, ठीक है दोस्तों। ये अच्छा क्वेश्चन था, मतलब मैचिंग वाला आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से सॉल्व करना है। चौथे पे आ जाएंगे। हम्म, फोर्टीन क्वेश्चन है, कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन, इकोनॉमिस्ट थे कॉब डगलस। भाई एक मिनट का विराम तो ले ही सकते हैं बीच बीच में, थोड़ा सा प्यास लग गई तो क्या हो गया, ठीक है ना। तो भाई in the Cobb Douglas production function gives as quantity is equal to A L A K one, the share of labour in total production is, इसमें टोटल प्रोडक्शन में शेयर ऑफ लेबर क्या होगा, ए एल ए, इसमें क्या होता है यार, ये क्या एक्चुअली ए एल की पावर अल्फा या ए कुछ भी लिख देते हैं, यहां पर थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, ठीक है ना। और आप इसमें पूछा है share of labour in total production, क्या वो तो पता ही है तुम्हें, ए होता है ए, ठीक है ना। ये हमारे पास कांस्टेंट वैल्यू होती है, इसकी बात नहीं कर रहे हैं, इस पावर की बात कर रहे हैं, ठीक है। और के के ऊपर होती है वन माइनस अल्फा, तो यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक, टाइपिंग में मिस्टेक है, कोई दिक्कत नहीं, हमारा आंसर तो यही रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये फिर मैचिंग लिस्ट है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो लिस्ट वन यहां है, लिस्ट टू मैंने इधर लिख दिया, थोड़ा सा इधर लिखा होना चाहिए था, आप मैच करके बताएंगे। टी एंड कॉफी लग रहा है, सब्स्टिट्यूट गुड्स है, चलो जी। कार एंड पेट्रोल लग रहा है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है, चलो जी। और गोल्ड एंड डायमंड क्या है, रागी एंड बाजरा क्या है, ये गिफन है, गोल्ड डायमंड वेबलन गुड्स है। ये मैंने आपको बता दिया मैचिंग करके। आप कमेंट सेक्शन में लिखोगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और इन सब में से क्या आंसर सूट कर रहा है वो मैं सामने से हट जाता हूं ताकि आपका काम आसान हो जाए, ठीक है जी। आगे आते हैं। हम्म, returns to a factor refers to the effect on total output of change in. Returns to a factor basically law of variable proportion से रिलेटेड है, ये शॉर्ट रन में एप्लीकेबल होता है। ये law of returns to factor बोलता है कि एक फैक्टर को फिक्स रखेंगे और दूसरे को इंक्रीज करते रहेंगे, यानी सिर्फ दो फैक्टर की बात कर रहा है, एक को फिक्स रखना है दूसरे को इंक्रीज करते रहना है। जैसे कि लैंड को फिक्स रखा है, उसके ऊपर लेबर बढ़ाते रहेंगे तो हमारा आउटपुट यानी टोटल प्रोडक्ट शुरू में इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज करेगा, फिर डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज करेगा, फिर फॉल करने लग जाएगा। तीन स्टेज इसके अंदर होती है। और यहां पर बोल रहा है refers to the effect of total output of change in, यानी जो टोटल आउटपुट यानी टोटल प्रोडक्ट है इसके ऊपर किस चीज का फर्क पड़ता है, फिक्स फैक्टर यानी लैंड का या फिर वेरिएबल फैक्टर यानी लेबर का, किस चीज को हम इंक्रीज करते रहते हैं ये बताना है आपके क्वेश्चन में। और भाई यहां पर दो फैक्टर हैं तो दोनों में से ऑप्शन देख लेते हैं क्या दे रखा है। वन फैक्टर का इंपैक्ट होता है या वेरियस इनपुट सेपरेट इफेक्ट होता है या all the input simultaneous effect होता है या नन ऑफ दीज। देखो ये तो बेचारा चेंज नहीं हो रहा, चेंज ये हो रहा है, इसका इंपैक्ट होता है, इसलिए हम डायग्राम भी बनाते हैं तो एक्स एक्सिस पे वेरिएबल फैक्टर या फिर लेबर लिखते हैं। एक का इंपैक्ट होता है वेरिएबल फैक्टर का, दूसरा फिक्स्ड होता है। ए के साथ जाएंगे, ए हमारा सही आंसर बनेगा, यहां पर बिल्कुल सूटेबल बनेगा। अगला क्वेश्चन निकालने से पहले पेन का कलर चेंज कर लेते हैं और यहां पर आ जाओ भाई, ऑरेंज पे वापस आ जाओ, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 17 पे तुम्हारे सामने आ गया हूं और ये बोल रहा है which one of the following cost curve is not U shaped. इनमें से कौन सा यू शेप्ड नहीं होता? एसी कर्व, चलो जी यू शेप, एमसी कर्व, चलो जी यू शेप, एबीसी कर्व, चलो जी यू शेप, एएफसी कर्व होता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, वो बेचारा ऐसा होता है। एएफसी कर्व ना तो एक्स एक्सिस को टच करता ना वाई एक्सिस को टच करता, शॉर्ट रन में होता है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि फिक्स कॉस्ट रिमेन्स कांस्टेंट, इसका रीजन है, है ना। और तो फिर सी इसका ठीक आंसर है, सी के साथ ही जाएंगे, बिल्कुल इजी। कॉस्ट कर्व में से भाई क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांस रहते हैं। एटीन्थ पे आएंगे, एटीन्थ में लाइन लिखी है गिवन टोटल कॉस्ट की इक्वेशन लिखी है 2000 प्लस पंद्रह Q minus six Q two, two नहीं है ये सिक्स क्यू स्क्वायर है, फिर ये क्यू की क्यूब है, ठीक है ना, थ्री नहीं है। ऐसा इसलिए थोड़ा सा ना टाइपिंग में कभी कभी ऑप्शन आता नहीं है ऐसे, और आ जाता है तो बहुत टाइम लगता है, थोड़ी गड़बड़ी हो जाती है, इसके लिए मैं माफी चाहूंगा, लेकिन आपको बता देता हूँ। तो लिखा how much is the TFC at Q is equal to 2000। अगर आउटपुट यानी 2000 यूनिट का प्रोडक्शन करेंगे तो टोटल फिक्स कॉस्ट की वैल्यू कितनी होगी? तो आपको बताता हूं, कभी भी टोटल कॉस्ट का फंक्शन लिखा है ना तो जो अकेले वैल्यू लिखी होगी बिना आउटपुट के, यहां पर भी क्यू लिखा है, यहां पर भी क्यू लिखा है, यहां पर भी क्यू लिखा है, अकेले वैल्यू 2000 लिखी है ना, ये हमारी फिक्स कॉस्ट होती है। चाहे आउटपुट यहां पर 2000 लिखा हो चाहे 5000 लिखा हो, फिक्स कॉस्ट हमेशा कांस्टेंट रहती है, तो आउटपुट कितना भी हो, टोटल कॉस्ट का फंक्शन अगर आपको गिवन है तो जो खाली वैल्यू लिखी होगी वो फिक्स कॉस्ट होगी। तो यहां पर हम ऑप्शन में 2000 देख रहे हैं तो इसको टिक कर देते हैं, फालतू कहीं पे जाने की जरूरत है नहीं। बच्चा दिमाग लगाए, कुछ बच्चे ये 2000 की वैल्यू क्यू की जगह पुट करते फिरेंगे, गड़बड़ी करेंगे, यहां पर उनका कॉन्सेप्ट वीक माना जाएगा। टोटल कॉस्ट का फंक्शन देख लो बस, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 हमारा।
क्या बोलता है? A point of kink in the kinked demand curve indicates, kink demand curve से याद आया, Paul Sweezy economist, kink demand curve oligopoly forms of market में, ओलिगोपोली फॉर्म्स ऑफ मार्केट का किंक डिमांड कर्व है, और किंक डिमांड कर्व के लिए कुछ ऑप्शंस है, बताना है कि कौन सा ऑप्शन ट्रू है, है ना। ये क्या इंडिकेट करता है कि प्राइस रिजिड है या क्वांटिटी रिजिड है या प्राइस फ्लेक्सिबल है या क्वांटिटी फ्लेक्सिबल है। भाई ओलिगोपोली में प्राइस और क्वांटिटी दोनों एक लेवल पे रिजिड होते हैं, यानी चेंज करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो किंक डिमांड कर्व तो ऐसे बताता है ना कि एक टाइम के लिए रिजिड है फिर एक टाइम के लिए रिजिड है, हमेशा फ्लेक्सिबिलिटी नहीं दिखाता, रिजिडिटी दिखाता है। तो ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, तो यहाँ पर वन एंड टू दोनों ठीक बैठ रहे हैं, तो यार ऑप्शन ए ही सही होगा। अब इसके साथ हम अपना पेन का कलर भी चेंज करेंगे अगले क्वेश्चन में मूव करने से पहले। बोर्ड में क्या हो रहा है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे हम आ गए हैं, साठ क्वेश्चन कराने के लिए बोला था। When total revenue is increasing, जब टीआर इंक्रीज हो रहा है तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन ठीक हो रहा है। अब देखो यार, टीआर की बात की जाए तो टोटल रेवेन्यू पहले इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है, फिर डिक्रीजिंग से, फिर फॉल होता है, ये नॉर्मली होता है। अब इंपरफेक्ट कंपटीशन में पहले डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज फिर फॉल, और परफेक्ट कंपटीशन में टोटल रेवेन्यू कर्व ऐसा होता है। ये तीनों ही टोटल रेवेन्यू कर्व हैं, लेकिन जब वो नॉर्मल बोले किसी मार्केट का नाम ना ले तो इस वाले टीआर कर्व की बात होती है। ये जो समझदार बच्चे हैं वो मानेंगे इस बात को, ठीक है ना। जब टोटल रेवेन्यू इंक्रीज हो, अब ये नहीं बोला इंक्रीजिंग रेट से या डिक्रीजिंग रेट से, यानी इस और इस दोनों पोर्शन की बात कर रहा है, तो मार्जिनल रेवेन्यू के साथ क्या होगा, ऐसा सा कुछ समझ में आ रहा है, ठीक है ना। अब मार्जिनल रेवेन्यू यानी इसकी बात कर रहा है तो नीचे वाले दोनों कर्व को मिटा देता हूं, है ना, तो दोबारा ही बना देता हूं, तो देख लो ऐसा है। तो जब ये मैक्सिमम होता है तो एम आर जीरो होता है, जब यहां से टर्निंग पॉइंट आता है तो ऐसे, ये मैंने एम आर ले लिया, ये टी आर है। तो जब मेरा टी आर ये इंक्रीज कर रहा है तो एम आर पहले राइज कर रहा है फिर फॉल कर रहा है, लेकिन है पॉजिटिव, नेगेटिव नहीं किया अभी एम आर। तो ऑप्शन देख लेते हैं, मार्जिनल रेवेन्यू में भी इधर पॉजिटिव और नेगेटिव, नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता इस रेंज तक। फिर demand curve is relatively inelastic, demand curve यानी ए आर कर्व, उसकी बात नहीं कर रहे हैं यहां पर, तो इस ऑप्शन को इग्नोर करेंगे। M R is positive, M R is negative, तो नेगेटिव तो है ही नहीं, एम आर कैसा भी है, चाहे राइज हो रहा है चाहे फॉल हो रहा है, लेकिन पॉजिटिव है इस पोर्शन में, इसी की बात कर रहा है वो। भाई एम आर पॉजिटिव, इसके साथ जाएंगे, सी हमारा ठीक आंसर माना जाएगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं।
Value in exchange is also known as, value in exchange को क्या बोलते हैं? इकोनॉमिक वैल्यू को बोलते हैं वैल्यू इन एक्सचेंज किसी भी चीज की। तो एक्सचेंज रेट मत समझना इसको, सीधा सिंपल बी आंसर है। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर 22 पे। Which of the following is features of the term market? Market से रिलेटेड टर्म में नीचे लिखी हुई स्टेटमेंट में इसमें कौन सी स्टेटमेंट गलत है? इनकरेक्ट बोल रहा है, इनकरेक्ट कौन सी स्टेटमेंट गलत है? और इसको हम उल्टा पढ़ेंगे यार, नीचे के ऑप्शन से लिखते हैं। कभी कभी ऐसा होता है ना, बोर हो जाते हो अगर तुम पेपर का question A B C D B C D option पढ़ते हुए, तो कभी कभी डी से शुरू कर लिया करो, ठीक है, रहता है, इंटरेस्टिंग रहता है। और असलियत में भी जब बोर ही हो रहे हो तो कर सकते हो नीचे से शुरू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। विदाउट वेस्टिंग का टाइम मैं आपके क्वेश्चन के आंसर सॉल्व कराना चाहता हूं। A market must be formal और to be held in a particular place. नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, प्लेस की तो बात ही नहीं करते हम। जब फॉर्म्स ऑफ मार्केट पढ़ाता हूं तो बोलूंगा कि मोबाइल मार्केट, तो हर जगह की मोबाइल की मार्केट की बात हो जाती है। अगर मैं प्लेस बोलूंगा करोल बाग मार्केट या रजौरी गार्डन मार्केट, कमला नगर मार्केट या चर्च गेट मार्केट या Kanpur market, Lucknow market, Andhra market, ऐसी कभी बात नहीं करते हम, जगह का नाम लेते ही नहीं, ठीक है। तो ये लाइन गलत है। फिर market need not to be held in a particular place, बिल्कुल सही है, किसी पर्टिकुलर प्लेस की मार्केट की बात नहीं करते हम, यहां पर प्रोडक्ट मार्केट की बात करते हैं, प्लेस मार्केट की बात नहीं करते। Market need not to be formal, formal होना जरूरी नहीं है। Market is the collection of buyers and sellers with the potential of trade, ये डेफिनेशन है मार्केट की। तो डी लाइन गलत थी, तो यही पूछा था गलत कौन है, तो डी गलत है, तो डी के साथ हमने यहां पर लिख दिया है डी ऑप्शन। अब आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 23 पे। क्या बोलता है, if a firm's total revenue is not enough to make a good, total revenue यानी TR is not enough to make a good even, the dash it is better to firm to shut down. अच्छा, शट डाउन पॉइंट से रिलेटेड बात हो रही है, क्वेश्चन ही चाहे कुछ भी हो, आपके वो शट डाउन पॉइंट दिमाग में ख्याल में होना चाहिए, ठीक है। आ, तो ऐसी कौन सी कॉस्ट है जिसको फर्म कवर कर ले तो शट डाउन ना करना पड़े? मेरा आपसे क्वेश्चन ये है। तो यार जब फर्म अपनी वेरिएबल कॉस्ट को कवर कर लेती है तो शट डाउन नहीं करना पड़ता। तो यार वेरिएबल कॉस्ट की यहां पर आप बात देखो, ठीक है, अगर वेरिएबल कॉस्ट कवर नहीं कर पा रही है तो it is better to shut down. Shut down मतलब बंद करना पड़े। Fix cost, marginal cost, average fix cost, total variable cost, इसके साथ ही जाएंगे। डी हमारा सही है, ठीक है। फिक्स कॉस्ट तो हो चुकी है पहले से ही, इसकी कवरेज की बात नहीं करते हम, उस कवरेज की बात करते हैं जो रेगुलर पैसा हम रॉ मटेरियल के तौर पर या फिर किसी वेरिएबल एक्सपेंसेस को कर रहे हैं, तो एटलीस्ट वो खर्चे हमारे कवर अप होते रहने चाहिए साथ के साथ। अगला, हम्म, The study of demand and supply model is useful in explaining, demand supply का मॉडल किस चीज को एक्सप्लेन करने में लाभप्रद होता है, यानी, अ, एक्सप्लेन करने में हेल्पफुल होता है, क्या गवर्नमेंट की वर्किंग या मार्केट की या कंज्यूमर की या कुछ भी नहीं? कंज्यूमर भी और प्रोड्यूसर भी दोनों मार्केट में होते हैं, तो मार्केट की वर्किंग में डिमांड एंड सप्लाई होता है। बी ठीक है इसका आंसर। अब कर लेंगे पेन चेंज, ठीक है जी। तो 24 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, 25th क्वेश्चन पे आपके सामने पेश किया जाता है। A monopolized market is in the long run equilibrium when, monopolized market मतलब ऐसी मार्केट जो मोनोपोली है, इसकी मोनोपोली है, लाइक इंडियन रेलवे, इसकी मोनोपोली है, तो is in the long run equilibrium, ये लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम में होगी कब? चार ऑप्शन पढ़ के बताने हैं, चार में से कौन सा ठीक है। पहला, zero economic profit is earn by the monopolist, जब वो जीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट कमाएगा, जीरो इकोनॉमिक प्रॉफिट का मतलब होता है normal profit, no profit no loss. Long run में ऐसा परफेक्ट कंपटीशन में होता है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में होता है, मोनोपोली में नहीं होता। मोनोपोली में एक फर्म लॉन्ग रन में हमेशा सुपर नॉर्मल प्रॉफिट यानी अब नॉर्मल प्रॉफिट कमाती है। शॉर्ट रन में कुछ भी हो सकता है, चाहे कोई भी हो, वो लॉस भी हो सकता है, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट भी हो सकता है, नॉर्मल प्रॉफिट भी हो सकता है। कोई भी फॉर्म ऑफ मार्केट हो, शॉर्ट रन में तीनों सिचुएशन पॉसिबल है, लेकिन लॉन्ग रन में मोनोपोली के अंदर सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होगा, ठीक है। अगला, production takes place where price is equal to the long run MC and AC. Production वहां होगा जब प्राइस एमसी और एसी दोनों के बराबर होगा, ऐसी कोई बात ही नहीं है मोनोपोली के अंदर। Production takes place where long run MC is equal to MR, MC और एमआर एक दूसरे के बराबर होंगे, हर एक मार्केट में होते हैं, and price is not below the long run average cost. Yes, price अगर कम होगा एवरेज कॉस्ट से तो फर्म लॉस में आ जाएगी, ये नहीं होना चाहिए। एवरेज कॉस्ट को कवर करने वाला प्राइस होना चाहिए, या तो कम से कम बराबर हो या उससे ऊपर हो। फिर ये all of the above are correct, सारे करेक्ट नहीं है, ठीक है। मोनोपोली के लिए सी ही करेक्ट है, और वैसे सबके लिए ये करेक्ट होना चाहिए सही से, सारी मैं तो कह रहा हूँ सबके लिए प्रॉफिट ही होना चाहिए, लेकिन अभी मोनोपोली के लिए वाला आंसर ठीक है तो इसके साथ ही जाएंगे, सी के साथ। 26 पे आ जाओ भाई। If a firm sells its output on a market that is characterized by a few sellers and many buyers, अगर एक ऐसी मार्केट की बात हो रही है जहां पर बहुत कम सेलर्स हैं और बायर्स बहुत सारे हैं, तो मोनोपोली की बात नहीं हो रही है, परफेक्ट कंपटीशन की बात नहीं हो रही है, ओलिगोपोली की बात हो रही है। यहाँ पर फ्यू सेलर्स होते हैं, बड़े-बड़े लार्ज सेलर्स होते हैं, and limited long run resources mobility, then the firm को क्या बोलेंगे? ये फीचर्स कुछ एक फॉर्म्स ऑफ मार्केट की दी हुई है, उस फॉर्म्स ऑफ मार्केट की नाम बताना है, चार में से क्या है। तो मोनोपोलिस्ट है, ओलिगोपोलिस्ट है, परफेक्ट कॉम्पिटिटर है, मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिटर है। इसमें तो बहुत सारे सेलर होते हैं, बहुत सारे सेलर होते हैं, सिंगल सेलर होता है, तो ओलिगोपोली इसका सही आंसर है। ज्यादा फालतू सोचने की जरूरत नहीं है, हर एक बच्चे को पता होगा, ठीक है जी। तो ओलिगोपोली वो फॉर्म ऑफ मार्केट जहां पर बहुत सारे लार्ज सेलर होते हैं, लार्ज भी होता है इसका नंबर ध्यान रखना, तो बी के साथ जाएंगे भाई। अगले पे आ जाओ।
Which of the following is a differentiated product? Differentiated product कौन सा है? डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट वो होता है जो हाइट वेट कलर साइज में अलग-अलग दुकानों पे अलग-अलग मिले। आ, पेन की बात कर लो, अलग-अलग ब्रांड का अलग-अलग पेन होता है, सबकी रंग अलग होते हैं, अलग तरीके से चलता है, अलग तरीके से दिखता है। टी शर्ट की बात कर लो, अलग तरीके से होते हैं। छोले भटूरे की बात कर लो, हर रेडी पे या हर रेस्टोरेंट में अलग टेस्ट के छोले भटूरे होंगे। मैं तो मुँह में पानी आ गया, ठीक है ना, अलग साइज होगा भटूरों का, तो ऐसी बात कर लो। तो हैमबर्गर हो, चाहे टी शर्ट हो, चाहे ऑटोमोबाइल हो, हर ब्रांड का अलग होता है, तो सारे ही ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, डिफरेंशिएटेड होते हैं। अब पेट्रोल लोगे तो पेट्रोल ऑलमोस्ट सेम मिलेगा, तो वो पेट्रोल जो होता है वो आइडेंटिकल यानी होमोजीनियस होगा, डिफरेंशिएटेड नहीं होगा। हर दुकान पे हर कंपनी पेट्रोल सेम ही बेचती है। अगर डीजल सेम बेचती है, चाहे वो हिंदुस्तान पेट्रोलियम हो या इंडियन ऑयल हो, चाहे भारत पेट्रोलियम हो, चाहे रिलायंस पेट्रोलियम हो, कोई भी हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जी, question number 28, decrease in input, decrease in input demand dash. Input demand कम हो जाएगी तो उसका मतलब बताना है। तो चार ऑप्शन लिखे हुए आपके सामने। डजंट इफेक्ट इनपुट प्राइस, अगर उसकी डिमांड कम हो जाएगी तो क्या उसका प्राइस अफेक्ट होगा या नहीं होगा वो बताना है। फिर पुशेस इनपुट प्राइस अप, इसकी वजह से इनपुट प्राइस अप हो जाएगा, या पुल इनपुट प्राइस डाउन, इसकी वजह से प्राइस डाउन हो जाएगा। डिमांड कम हो गई, कोई सामान नहीं खरीद रहा, कोई सामान नहीं खरीद रहा तो रेट कम ही हो जाएगा। इसके साथ ही जाएंगे सी के साथ, ठीक है जी। कहाँ गया यार पेन का कलर हमारा, ऑरेंज, ऑरेंज पिंक, ये ले लेते हैं, ठीक है। हम्म, तो different business cycle dash in duration and intensity, different business cycle duration और इंटेंसिटी में डिफरेंट होती है। तो यहाँ पर ए हमारे पास आंसर है, इसके साथ जाएंगे, ठीक है। डिफर लिखा है, डिफर, फालतू को पढ़ने की जरूरत है नहीं, आगे आ जाओ। In order to influence spending on the goods and services in the short run, dash is directed at directly influencing interest rate. Question को पहले समझ लो, क्वेश्चन क्या बोल रहा है। In order to influence spending on goods and services, यानी गुड्स एंड सर्विसेज पर खर्चे को कंट्रोल करने के लिए, इन्फ्लुएंस करने के लिए शॉर्ट रन के अंदर dash is directed at directly influencing interest rate. किस चीज को ऐसा माना जाता है कि वो इंटरेस्ट रेट को सीधे तौर पर अफेक्ट कर देगा, नीचे दिए गए ऑप्शन में से बताना है, ठीक है जी। Fiscal policy, budgetary policy, monetary policy या इकोनॉमिक पॉलिसी। आपको एक बात बताता हूं, फिस्कल पॉलिसी, बजटरी पॉलिसी बात एक ही है, ठीक है। मॉनेटरी पॉलिसी सीधा इंटरेस्ट रेट को अफेक्ट करती है, सीधा मनी सप्लाई को अफेक्ट करती है, तो यही आंसर है। कभी भी बात आए गवर्नमेंट पॉलिसी जो होती है, बजटरी और फिस्कल पॉलिसी, ये मनी सप्लाई या इंटरेस्ट रेट को डायरेक्टली अफेक्ट नहीं करती, ये एग्रीगेट डिमांड को डायरेक्टली अफेक्ट करती है। और जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो मनी सप्लाई को डायरेक्टली अफेक्ट करती है या इंटरेस्ट रेट को, उसके बाद एग्रीगेट डिमांड को अफेक्ट करती है, मतलब बदलती है उसको। अगले पे आते हैं, dash is concerned with welfare proposition. इन चारों में से वेलफेयर प्रोपोजिशन में किसको कंसीडर किया जाता है? तो भाई नॉर्मेटिव इकोनॉमिक्स बच्चे बच्चे को पता है कि हम बात करते हैं जब फ्यूचर की, भविष्य की, कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, तो वो वेलफेयर प्रोपोजिशन उसके साथ लगती है। फिर greater the inequalities in the distribution of money income, money income में ज्यादा से ज्यादा अगर गैप आ जाए, इनइक्वालिटी आ जाए, तो dash the inequalities in the distribution of national output, तो नेशनल आउटपुट में इनइक्वालिटी भी बढ़ेगी या कम होंगी या कुछ भी हो सकता है या कुछ नहीं होगा। ऑब्वियसली इनकम इनइक्वालिटीज बढ़ेंगी, तो ये आपको सोचना है कि क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 32 का आंसर ए ही बताएगा, आपको नहीं सोचना, मैंने बता दिया। इनइक्वालिटी बढ़ेगी तो आउटपुट भी, आ, मतलब आउटपुट में इनइक्वालिटी भी बढ़ेगी, क्योंकि आउटपुट में इनइक्वालिटी आई है तो इनकम में इनइक्वालिटी आई है। लोग ज़्यादा बना रहे हैं तो उसमें गैप है, तो लोग ज़्यादा कमा रहे हैं उसमें भी गैप है। आगे क्वेश्चन नंबर 33, अब हम क्वेश्चन नंबर 36 की तरफ धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। मैं थोड़ा सा पानी पी लूँ। क्वेश्चन नंबर 36 में मैंने बताया था कि मिस्टेक है आईसीआई के उसमें, तो थोड़ी सी मिस्टेक आपको पता लगाना जरूरी है क्योंकि क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 33 तुम्हारे सामने दोस्तों पेश किया जाता है। तो लिखा है a consumer preference are monotonic. Monotonic का मतलब होता है इंक्रीजिंग। एक कंज्यूमर की प्रेफरेंस बढ़ती है if and only if between two goods या टू बंडल्स, टू बंडल्स है, the consumer prefers the bundle which has. अच्छा, कंज्यूमर की प्रेफरेंस को मोनोटोनिक कब कहते हैं? जब उसके पास दो बंडल है और वो किसको प्रेफर कर रहा है। चार ऑप्शन गिवन है यहां पे, चौथा ही पढ़ लेते हैं लास्ट में, more of at least one and no less of other good. यही सही है, मतलब डी ऑप्शन ठीक है यहां पर। अगर आपके पास दो ऑप्शन है तो जैसे कि मान लो एक ऑप्शन है कि 9 और 0 आपको मिल रही है, 9 और 10 मान लो ये मिल रही है, और दूसरा ऑप्शन है 15 और 6 का। तो देखो मोर ऑफ एटलीस्ट वन इसकी बात कर रहे हो आप, तो ये वाला चूज करोगे, इसका टोटल भी ज्यादा आ रहा है 21, इसका टोटल 19 आ रहा है, तो मोनोटोनिक प्रेफरेंस वाला बंदा इसको चूज करेगा, इसमें एक गुड का तो ज्यादा कम कुछ ना कुछ मिले ही मिले, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना, मोनोटोनिक का मतलब इंक्रीजिंग होता है, इंक्रीजिंग परफॉर्मेंस और इंक्रीजिंग प्रेफरेंस बता रखी है कंज्यूमर की, ठीक है जी। चौंतीसवें पे आते हैं। Law of diminishing marginal rate of substitution is associated with, किस बंदे ने दिया था? तो स्लेट्सकी, कीन्स, हिक्स और मार्शल में हिक्स का नाम लिया जाएगा, फालतू की बात नहीं की जाएगी, भी ठीक आंसर है, ये तो फैक्ट है एक तरीके से जानना है। असर्शन रीजन का क्वेश्चन आया है, तो यार इसको सॉल्व कैसे करना है? असर्शन और रीजन को आप दो अलग-अलग स्टेटमेंट मान के चलो और दोनों को वेरीफाई करो कि पहले दोनों फैक्ट यानी ट्रू है या नहीं है। अगर ट्रू है तो ठीक है, और ट्रू नहीं है तो फिर देखो, मतलब चार में से एक लाइन थी पढ़ के बतानी पड़ेगी। तो पहले लिखा है an isocost line is a straight line. Isocost line budget line की तरह होती है, बजट लाइन कंज्यूमर के लिए होती है, आइसोकॉस्ट लाइन प्रोड्यूसर के लिए होती है। स्ट्रेट लाइन होती है, बिल्कुल हाँ सही कह रहे हैं, स्ट्रेट लाइन ही होती है। आइसो का मतलब इक्वल होता है, कॉस्ट का मतलब खर्चा होता है जो फर्म कर रही है। ये बात तो बिल्कुल सही है, यहां पर ये मानी जाएगी। फिर the market rate of exchange between two inputs is constant. Market rate of exchange between two inputs, market rate of technical substitution बोलते हैं इसको। नहीं नहीं नहीं, ये तो आइसोकॉस्ट, आइसोक्वांट का स्लोप होता है। Market rate of exchange between two inputs slope होता है आइसोकॉस्ट लाइन का, वो स्लोप कांस्टेंट है, कांस्टेंट ही होता है, ठीक है ना, कांस्टेंट ही होता है, ये बात भी ठीक है, दोनों लाइन ठीक है। और यहां बताना है ए इज ट्रू और आर इज फॉल्स, कोई फॉल्स ही नहीं है तो फॉल्स वाली लाइनें गलत हो जाएंगी। यहां भी फॉल्स लिखा ना, यह भी ऑप्शन गलत हो गया। जब कोई फॉल्स ही नहीं है तो फॉल्स वाले ऑप्शन गलत हो जाएंगे। फिर दोनों लाइन ट्रू है तो both A and R true, मतलब असर्शन भी ट्रू, रीजनिंग भी ट्रू, यहां भी दोनों ट्रू है। अब ये जो रीजन है, क्या वो ए लाइन के पीछे सही रीजन है? हाँ भाई बिल्कुल सही रीजन है। ये स्लोप उसका कांस्टेंट है तभी ये स्ट्रेट लाइन है। तो ये लाइन देखो, R is the correct explanation of A, ये जाएगा, ये जाएगा बी, बी के साथ लिखेंगे हम, बी को ही सही मानेंगे। आपको दिख रहा है क्या जो मैं लिख रहा हूं? देख रहा हूं, हाँ साफ साफ तो दिख रहा है, ठीक है। छत्तीस में भाई इस क्वेश्चन में पंगा बताया काफी सारे लोगों ने, तो इस क्वेश्चन की पंगेबाजी मैं सॉल्व कर दूंगा। एक कर्व एपी है, एक कर्व एवीसी है, इन दोनों के बीच में रिश्ता बताया हुआ है। आपको बता दूं, एवीसी कर्व एपी कर्व की मिरर इमेज होती है। मिरर इमेज क्या बोलती है देख लो, एपी कर्व ऐसा है तो एसी कर्व इसके लिए ऐसा होगा, एवीसी कर्व सॉरी, ऐसे रिलेशन होता है दोनों कर्व में। अब दोनों कर्व में ऐसा रिलेशन है तो एपी कर्व की वैल्यू बढ़ रही है तो एवीसी की वैल्यू कम, एपी मैक्सिमम तो एवीसी मिनिमम, एपी फॉल तो एवीसी राइज, है ना। तो एपी और एवीसी के बीच में रिश्ता दिया हुआ है और ये रिलेशनशिप की बात यहां की हुई है इस क्वेश्चन में, कर रखिए, हम भी कर लेंगे। तो देखो ये क्या हुआ, हाँ ठीक है, तो लिखा है when AP rise AVC falls, जब एपी राइज होता है तो एवीसी फॉल होता है, बिल्कुल ठीक है। एपी रीचेस मैक्सिमम एवीसी मिनिमम, तो एपी मैक्सिमम एवीसी मिनिमम बिल्कुल ठीक है। AP fall AVC rises, AP fall और एवीसी राइजेस बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये लाइन बिल्कुल सूट बैठ रही है, बिल्कुल ओके रिपोर्ट है। तो which of the above statement is correct, सारी स्टेटमेंट करेक्ट है और ऑप्शन यहां दिख रहा है सी, सी ठीक है भाई, सी के साथ जाएंगे, लेकिन आईसीआई ने यहां पर इसको ठीक बताया हुआ है ऑप्शन ए को, जो कि यहां पर सूट नहीं बैठ रहा। हाँ कुछ सर्कमस्टांस हैं जहां पर इसको सूट बिठा सकते हैं, लेकिन बिठाने की जरूरत नहीं है, जब सही यही है तो ए के साथ सी के साथ ही जाएंगे। मेरे लिए भी सबके लिए भी सी ठीक है, छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है किसी से यार।
आगे 37, An industry comprised of a very large number of sellers producing a standardized product is known as, एक इंडस्ट्री जिसके अंदर बहुत सारे ज्यादा सेलर्स हैं, बहुत, अ, लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स हैं, उसको क्या बोलेंगे इन सब में से? मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में बहुत सारे सेलर्स होते हैं, बिल्कुल होते हैं, ठीक है, लेकिन ऑप्शन पढ़ लेते हैं। यहाँ डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट होता है, लेकिन यहाँ पर स्टैंडर्डाइज लिखा है, मतलब एक सेम स्टैंडर्ड लेवल में बना रहे हैं सामान। ओलिगोपोली में फ्यू सेलर्स, प्योर मोनोपोली में वन, प्योर कंपटीशन मतलब परफेक्ट कंपटीशन, कंप्लीट कंपटीशन भी है, इसको ही बोलते हैं। डी ठीक है, डी के साथ जाएँगे। अगला, the monopolistically competitive sellers demand curve will be more elastic. एक मोनोपोलिस्टिक, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के सेलर का डिमांड कर्व ज्यादा इलास्टिक होता है क्योंकि वहाँ पर ज्यादा नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूट्स अवेलेबल होते हैं। किससे पता लगता है? यह पता लगता है डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट नाम की फीचर से। इसको बोलते हैं हेट्रोजीनियस प्रोडक्ट। तो देखते हैं ऑप्शन क्या लिखे आगे। More significant the barriers to entering the industry, ये सही रीजन है। Greater the degree of product differentiation, monopolistically competitive sellers demand curve will become more elastic the greater the degree of product differentiation. Product differentiation की डिग्री ज्यादा है या नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूट्स या प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन ही ज्यादा है, इसलिए देखो डिग्री ऑफ प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन ज्यादा है, इसका मतलब ये कि दो दुकान है मान लो, इस पर भी टी शर्ट मिल रही है और दूसरी दुकान है इस पर भी टी शर्ट मिल रही है, टी शर्ट में डिफरेंस है लेकिन दोनों है ही टी शर्ट, तो एक दूसरे का सब्स्टिट्यूट है, इसलिए इन दोनों की डिमांड बदल सकती है। जब डिमांड बदलेगी तो बोलेंगे डिमांड ज्यादा इलास्टिक है, लेकिन डिमांड नहीं बदलेगी तो बोलेंगे डिमांड कम इलास्टिक है। अब एक दूसरे के सब्स्टिट्यूट लगेंगे तो ही तो डिमांड बदलेगी। अगर बिल्कुल ही अंतर है, इसकी टी शर्ट अलग ही है, इसकी टी शर्ट पता नहीं किसी और साइज की है, तो लोग एक दूसरे को देखकर डिमांड नहीं बदलेंगे। यहां पर मतलब होना चाहिए प्रोडक्ट सेम, डिफरेंस भी होंगे तो एक पसंद नहीं आया तो दूसरा ले लेंगे, लेकिन बहुत ही ड्रास्टिक डिफरेंस हो जाएगा, मतलब greater degree of product differentiation हो जाएगी तो डिमांड बदलने के चांस कम होंगे। तो यहां पर नंबर ऑफ सब्स्टिट्यूट्स या फिर प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन बनता है रीजन ज्यादा इलास्टिसिटी का। Larger the number of competitors, competitors ज्यादा है तो इस वजह से इलास्टिसिटी ज्यादा है, नंबर ऑफ फर्म्स ज्यादा है इसलिए इलास्टिसिटी ज्यादा है, ये बन सकता है reason. Smaller the number of competitors, ये गलत हो जाएगा स्मॉलर। आप मुझे बताएँगे बी या सी कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन नंबर 38 लिख के कि क्या सही आंसर लगता है आपको, मैं रिप्लाई करूँगा बंदों का। आगे आते हैं, excess capacity is not found under, excess capacity इन चारों में से किसके अंडर में नहीं आती है? तो भाई एक्सेस कैपेसिटी परफेक्ट कंपटीशन में नहीं आती है, इस बात को ध्यान रख लेना। यहां हम एलोकेटिव एफिशिएंसी की बात करते हैं। 40वें पे आ जाते हैं।
If increasing air fare, हवाई जहाज का किराया अगर बढ़ा दो, एयर फेयर का मतलब यही होता है, हवाई जहाज की टिकट में, हवाई यात्रा की टिकट का रेट बढ़ा दिया जाए, and decreasing them, increasing air fare increases revenue. अगर टिकट एयर इंडिया ने मान लो टिकट प्राइस बढ़ा दिए तो उनका रेवेन्यू भी बढ़ जाता है, और डिक्रीजिंग देम डिक्रीजिंग रेवेन्यू, तो अगर टिकट का प्राइस कम कर दो तो रेवेन्यू भी कम हो जाता है। Then the demand curve for air travel has a price elasticity. तो उसके बाद प्राइस इलास्टिसिटी कैसी होगी, मत समझो कुछ भी अभी। प्राइस के बढ़ने से अगर टोटल रेवेन्यू बढ़ जाता है और प्राइस के कम होने से कंपनी का टोटल रेवेन्यू कम हो जाता है, तो प्राइस और टोटल रेवेन्यू में पॉजिटिव रिलेशन है। जब इन दोनों में पॉजिटिव रिलेशन होता है तो डिमांड की इलास्टिसिटी लेस देन वन होती है। ये टोटल एक्सपेंडिचर मेथड बोलता है। अगर इन दोनों में नेगेटिव रिलेशन होता तो ईडी मोर देन वन होती। अगर टोटल रेवेन्यू में कोई बदलाव नहीं होता, टोटल रेवेन्यू कांस्टेंट रहता, तो यहां पर ईडी वन होती। तो यहां के ऑप्शन में हमारे पास ईडी लेस देन वन होनी चाहिए, तो यहां लिखा है बी पे greater than zero but less than one. हाँ तो ठीक है, लेस देन वन ही है, इसकी बात करेंगे। बी ठीक है, बी के साथ जाएंगे। ठीक है जी, इस चीज को ध्यान से समझेंगे। एक्चुअली क्वेश्चन के डिटेल में एक्सपेंडिचर मेथड आपको पता होना चाहिए। और मैं कहता हूं, पास आके कह रहा हूं कैमरे के, कि यार एक्सपेंडिचर मेथड से क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है कि यहां से पेपर में क्वेश्चन आने के चांस रहते ही रहते हैं। मतलब एक्सपेंडिचर मेथड अच्छा क्वेश्चन देकर जाता है। आ जाओ जी अगले पे। A necessity is defined as a good having, necessity मतलब एसेंशियल गुड्स की बात कर रहे हैं, तो इनमें से चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको बताना कि कौन सा ऑप्शन ठीक है। मैं बता देता हूं आपको। नेसेसिटी गुड उसको बोलते हैं जिनकी इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जीरो और एक के बीच में होती है। बस इस बात को ध्यान रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसी बात पे यहां पर क्लियर भी हो जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, एक से ज्यादा जिसकी होती है वो लग्जरी होती है, ठीक है। हाँ, monopolies are allocative efficiency efficient because monopolies मतलब मोनोपोली फर्म एलोकेटिव एफिशिएंसी को अचीव क्यों नहीं करती, क्यों नहीं करती आपको बताया जाता हूं, क्योंकि यार यहां पर ना प्राइस डिस्क्रिमिनेशन भी होती है, या फिर they restrict output to keep the price higher under perfect competition. ये कंपटीशन से कंपेयर करें तो परफेक्ट कंपटीशन ज्यादा प्राइस होता है यहां पर, ये आउटपुट को कंट्रोल करने की कोशिश करती है, तो यहां पर कंज्यूमर सरप्लस और प्रोड्यूसर सरप्लस का टोटल मैक्सिमाइज नहीं हो पाता। They charge a high price than marginal cost, marginal cost से ज्यादा प्राइस चार्ज करते हैं, परफेक्ट कंपटीशन में इक्वल प्राइस चार्ज होता है। जहां पर मार्जिनल कॉस्ट और प्राइस इक्वल होते हैं, डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के बराबर होते हैं, वहां पर एलोकेटिव एफिशिएंसी अचीव होती है, यहां पर ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ए और बी दोनों ही ऑप्शन इसके लिए सही बैठते हैं। एलोकेटिव एफिशिएंसी वहां होती है जहां डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के बराबर होती है, ध्यान रखना, ठीक है। मार्केट इक्विलिब्रियम अचीव होता है। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 43। In the long run some firms exit the market if the price of the good offered for sale is less than.
लॉन्ग रन के अंदर कुछ फर्म्स एग्जिट करना शुरू कर देती है। कब? जब प्राइस ऑफर्ड फॉर सेल, यानी प्राइस किससे कम हो। चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं, आपको बताना है कि किससे कम होना चाहिए प्राइस। वैसे बताता हूं, प्राइस जब एवरेज कॉस्ट से कम होने लगे तो फर्म मार्केट से एग्जिट करना शुरू कर देती है, और जब प्राइस एवरेज वेरिएबल कॉस्ट से कम होने लगे तो फर्म का बंटाधार बंद होनी शुरू हो जाती है। तो एवरेज कॉस्ट यहां लिखा है, एवरेज टोटल कॉस्ट या फिर एवरेज कॉस्ट एक ही बात है। सी इसका सही आंसर, इसके साथ जाएंगे। अब आएंगे 44 क्वेश्चन पे, जो कि इसमें भी गड़बड़ी और बसूड़ी दी हुई है, इसको भी ठीक करेंगे। स्टडी मटेरियल में गड़बड़ी है, यहां पर बताता हूं। A producer is in equilibrium at a point where cost line is, cost line मतलब आइसो कॉस्ट लाइन। एक प्रोड्यूसर को इक्विलिब्रियम में तब कहेंगे जब ये आइसो कॉस्ट लाइन है ना, ये आइसो क्वांट के टेंजेंट हो, ये आइसो क्वांट और ये iso cost line, iso cost line लिख दिया इसको, ठीक है ना, टेंजेंट हो। अब आइसो कॉस्ट लाइन नीचे हो, आइसो क्वांट ऊपर हो, इक्विलिब्रियम नहीं होता। आइसो क्वांट नीचे हो, आइसो कॉस्ट ऊपर हो, इक्विलिब्रियम नहीं होता। इनकी कटिंग पे भी अलग अलग पॉइंट आ जाते हैं। टेंजेंसी का मतलब सिर्फ एक पॉइंट पे टच करना। और स्टडी मटेरियल में ये वाला आंसर दिया हुआ है बिलो द आइसोक्वांट, ये वाला गलत है, और हमारा आंसर टेंजेंट टू आइसोक्वांट होना चाहिए, यही वाला आंसर ठीक है। चार ऑप्शन आप पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है आपको पढ़ने के लिए, ठीक है ना। हम्म, वीडियो को पॉज कर लो जब तुम्हारा मन करे कि तुम्हें डिटेल में कुछ पढ़ना है। तो यार यहाँ पर ख्याल रखना पड़ेगा अच्छे से, कहीं गड़बड़ी ना हो जाए आंसर समझते समय, तो इसलिए तुम्हारे सामने पेश किए जाते हैं, मतलब टीचर इसलिए तुम्हारे सामने क्वेश्चन पेपर लेकर आते हैं, उसका आंसर एक्सप्लेन करते हैं डिटेल में जहां जरूरत हो। कभी कभी हो जाती है उस अथॉरिटी से भी गड़बड़ी। अब पेपर जो तुम्हारा आएगा ना, मैं कह रहा हूं उस पेपर के अंदर कम से कम पांच क्वेश्चन ऐसे होंगे जो तड़पाएंगे, परेशान करेंगे। बच्चों को कॉन्सेप्ट आते होंगे तब भी उस कॉन्सेप्ट को लेकर वो कंफ्यूज होंगे, क्या सही होगा यार, क्या गलत होगा यार, ऐसे सोचेंगे। तो उन पांच को छोड़कर आप रेस्ट ऑफ द 95% ऑफ क्वेश्चंस पे फोकस करो। जब लास्ट में टाइम बच जाएगा भाई तब उन पांच पे फोकस कर लेंगे, कोई नहीं है मेरे सामने, ठीक है ना। अगले पे चलते हैं जी, 45 है। Price discrimination will be profitable only when elasticity of demand in different market in which the total market has been divided is. देखो टोटल मार्केट को अलग अलग सेगमेंट में डिवाइड करेंगे और हर अलग अलग सेगमेंट की इलास्टिसिटी अलग अलग होगी, तो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का फायदा होगा। तो डिफरेंट होना चाहिए इसका आंसर, डिफरेंट यहां लिखा है, सेम, लेस, यूनिफॉर्म, जीरो कुछ नहीं होना चाहिए। अगले पे आते हैं 46 पे। An example of positive economics is always would be, positive economics का एग्जांपल बताना है, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन होता है, प्रेजेंट की बात होती है, व्हाट इज की बात होती है। Example India is over populated, ठीक है। An analysis of the relationship between price of food and quantity purchased, analysis निकल रहा है वही है, ठीक है। तो ए के बारे में बोलेंगे, ए ही इसका सही आंसर है। आप सारे ऑप्शन पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। आईसीआई का एमटीपी पेपर डिस्कस कर रहा हूं, ये यही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के कैटेगरी में मैं डालता हूं इसको। आगे बढ़ते हैं जी। An economy achieve productive efficiency when, एक इकोनॉमी के अंदर प्रोडक्टिव एफिशिएंसी कब आती है भाई, कब आती है बताओ जरा, बताओ जरा कब आती है। The best of quality goods are produced, जब क्वालिटी गुड्स बेस्ट तरीके से प्रोड्यूस करें। अच्छा बेस्ट तरीके से बताएं कितनी महंगी प्रोड्यूस कर दोगे, तो एलोकेटिव एफिशिएंसी की बात आएगी यहां पर? नहीं आएगी, गलत। The highly skillful resources in the country are fully employed, wrong. The resources are utilized and goods and services are produced at least cost, at least cost, कम से कम खर्चों के अंदर प्रोडक्शन हो जाए, अच्छा, तो यही इसका सही आंसर है, इसके साथ जाएंगे सी। ताबड़तोड़ तरीके से जल्दबाजी में आप काम कर रहे हैं। Contraction of demand is the result of, contraction of demand मतलब डिमांड कम हो गई है, प्राइस जब बढ़ जाता है उसकी वजह से डिमांड कम होती है, इसको कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड बोलते हैं। किसी और वजह से डिमांड कम होगी तो उसको डिक्रीज इन डिमांड बोलेंगे, बस इस बात को ध्यान रखना। तो प्राइस कहां गया, प्राइस भी किसका, खुद गुड का, इनपुट इनपुट का नहीं, ठीक है। तो किसका प्राइस लिखा है, ये लिखा। Increase in price of the good अगर बढ़ जा, हो जाएगा तो उसकी वजह से डिमांड कम होगी, तो उसको बोलेंगे कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड। बाकी सब आंसर नहीं है। All the following are the features of monopoly, ये सारी मोनोपोली के फीचर है, बताओ कौन सी फीचर नहीं है। सिंगल सेलर फीचर है, फर्म प्राइस टेकर है फीचर है, फर्म प्रोड्यूस यूनिक प्रोडक्ट बिल्कुल फीचर है, एग्जिस्टेंस ऑफ एडवर्टाइजिंग या एडवर्टाइजमेंट नहीं होती तो ये गलत फीचर है, तो डी के साथ जाएंगे, डी इसका सही आंसर है। अगला, the other name of budget line, budget line का दूसरा नाम बता दो, प्राइस लाइन है, बी के साथ जाएंगे। अगला, dash expressed the view economics is neutral between and, economics is neutral between and, ये किस इकोनॉमिस्ट ने ये लाइन दी थी आपको बताना है। चार ऑप्शन है, एडम स्मिथ ने तो वेल्थ के बारे में बताया था, पीगू ने किस बारे में बताया था, मार्शल ने किस बारे में बताया था, कमेंट सेक्शन में बताओ, रॉबिन्स ने बताया था इस बारे में तो भाई, ठीक है, okay. The law of consumer surplus is based on, consumer surplus का लॉ किस चीज के ऊपर बेस्ड है, तो मैं आपको बताऊं, law of diminishing marginal utility कहीं लिखा है, ये रहा कंज्यूमर सरप्लस का लॉ इसके ऊपर बेस्ड है, ध्यान रखना। इंडिफरेंस कर्व की तरफ मत जाना, डिमांड कर्व पे दिखा देते हैं हम इसको। Cardinal measurability of utility means, utility को कार्डिनली मेजर करते हैं, इसका मतलब क्या, ऑर्डिनल और कार्डिनल। ऑर्डिनल का मतलब यूटिलिटी को मेजर नहीं कर सकते, और कार्डिनल का मतलब यूटिलिटी को मेजर कर सकते हैं। T U M U cardinal है, इंडिफरेंस कर्व ऑर्डिनल है, ठीक है ना। तो यहां पर कार्डिनल मेजरेबिलिटी, मेजरेबिलिटी मतलब कैलकुलेटेबिलिटी, कैलकुलेट करने को बोलते हैं measurability. Means utility can be measured, yes, इसका मतलब यही है, utility can be measured, can not when not नहीं है, रैंक भी इंडिफरेंस कर्व में है, ठीक है ना, अपना इस पे आएंगे। अगला fifty fourth question.
If two goods are totally unrelated then cross elasticity between them is, दो चीजों की इलास्टिसिटी, क्रॉस इलास्टिसिटी अगर जीरो आ रही है तो मतलब उन दोनों गुड्स के अंदर बिल्कुल भी रिश्ता नहीं है, है? और अगर उसकी वैल्यू कुछ आ रही है जीरो के अलावा तो वो दोनों गुड्स या तो सब्स्टिट्यूट्स हैं या कॉम्प्लीमेंट्री है। नेगेटिव आंसर आता तो बोलते कॉम्प्लीमेंट्री है, पॉजिटिव आंसर आता तो बोलते सब्स्टिट्यूट्स है। लेकिन अगर अनरिलेटेड है तो उनका आंसर जीरो है। इंपॉर्टेंट है भाई, यहां से भी आंसर आने के, मतलब क्वेश्चन आने के चांस है। अपना आएंगे पचपन में क्वेश्चन पे, और which is not the function of an entrepreneur, चारों में से एंटरप्रेन्योर का फंक्शन कौन सा है, तो आपको चारों ऑप्शन पढ़ने हैं। आ, मैं बताता हूं, ये क्वेश्चन एक्चुअली BCK का है, ठीक है, ध्यान रखना इसको। तो बिजनेस को इनिशिएट करना, रिस्क बियर करना, इनोवेशन, तीनों फंक्शन है उसके। मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग उसका फंक्शन नहीं है। Which of the following is not one of the feature of capitalistic economy? America, Germany, UK जैसी इकोनॉमी का आ, इनमें से कौन फंक्शन नहीं है? Which of the following is, मतलब फीचर नहीं है, इनमें से कौन सी फीचर नहीं है? तो भाई right of property, private property है, freedom of choice by the consumer है, no profit no loss motive, ये इनकी फीचर नहीं है, ऐसा नहीं सोचते ये, ठीक है ना। सी इनकी फीचर नहीं है, ध्यान रखना, प्रॉफिट ही कमाना सोचते हैं। Relationship between A R, M R and price elasticity of demand is, अच्छा वैसे बता देता हूं, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का किसी बुक में नहीं लिखा होगा, एक relation A R upon A R minus M R, ये फॉर्मूला होता है। अब इससे ही एसोसिएटेड एक फॉर्मूला है जो वीडियो को पॉज करके आपको बताना है, मैं तो जस्ट इसका टिक आंसर बता दूंगा। ये वाला बी, बी इसका सही है, इसमें साफ ना दिख रहा हो तो देख लो, M R is equal to A R multiplied by elasticity minus one upon elasticity, ऐसे गिवन है। इससे डिराइव किया है या, या इससे ये डिराइव होगा। मोनोपोली पावर भी बोलते हैं इसको अगर मोनोपोली की बात करें, बाकी सभी मार्केट में ये फॉर्मूला ठीक लगता है। हाँ, the four phases of business cycle कोई नहीं बताएगा, क्यों नहीं बताएगा, इजी है। तो चार फेज होते हैं, peak, recession, trough, recovery. C answer है, फालतू में कुछ और गलत आंसर पढ़ने की जरूरत ही नहीं थी। 59 पे आएंगे। Dash is an implicit cost. Implicit cost वो होती है जो ऑनर अपनी घर से लेकर आता है, अपने रिसोर्सेज लेकर आता है। तो interest on own money capital, खुद के पैसों पे। अब wage of the labour record होती है अकाउंट्स में, इलेक्ट्रिसिटी बिल रिकॉर्ड होता है अकाउंट्स में, रॉ मटेरियल खरीदा रिकॉर्ड होता है अकाउंट्स में। इंप्लिसिट कॉस्ट अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं होती, इनडायरेक्ट खर्चा होता है, किसी को बताने लायक नहीं रहता बंदा, वो वाला खर्चा होता है अपने घर से जो खर्चा कर रहा है owner. Last question of the class, income elasticity of demand निकालना है और बोल रहा है इनकम टेन परसेंट से बड़ी है, डिमांड ऑफ टीवी ट्वेंटी परसेंट से बड़ा है। तो इनकम इलास्टिसिटी का फॉर्मूला होता है change in demand upon percentage change in demand upon percentage change in income. तो काटा पीटी करोगे आंसर दो आएगा। तो इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड बीस बटे दस दो हो गई, प्लस में आंसर वो भी, तो हमारा आंसर यहां पर सी होगा भाई। सी के साथ हमारे साठ क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं दोस्तों। तैयारी ताबड़तोड़ तरीके से, मतलब जल्दी जल्दी हो सके तो जल्दी जल्दी, जहां पर कॉन्सेप्ट को पढ़ने की जरूरत है वहां पर कॉन्सेप्ट को डिटेल में पढ़ के तैयार जरूर करनी है। मुझसे कोई दिक्कत, डाउट, परेशान परेशानी, प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।